मित्रों, आज हम आपके लिए बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका, महाशक्तिशाली वशीकरण विधि आपके लिए लेकर आए हैं, जो कि बहुत कम लोगों को पता है। मतलब बहुत कम तांत्रिक लोग इस totke के बारे में जानते हैं। क्या आप किसी से प्रेम करते हैं और उससे शादी करना चाहते हैं, उस इंसान को अपने करीब लाना चाहते हैं? तो मित्रों, आज हमारे द्वारा बताए गए इस totke से आप किसी भी स्त्री पुरुष, किसी भी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का आसानी से वशीकरण कर सकते हैं। यह प्यार में जीत हासिल करने का बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। और इससे पहले हमने जिसको भी यह विधि, जिसको भी यह टोटका बताया है, उसमें से सभी का काम हुआ है। आप भी इसे ज़रूर करके देखें, आपका भी काम अवश्य होगा। चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ, कैसे किस प्रकार से आपको इसको करना है। यह बड़ा ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। मित्रों, इसको करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले प्याज लेनी है और प्याज के ऊपर मार्कर पेन की सहायता से आपको उस स्त्री या पुरुष का नाम लिखना है। जैसे कि उसका नाम सोनम है, तो आपको इसके ऊपर, प्याज के ऊपर लाल पेन से उस स्त्री का नाम लिखना है। इस प्रकार ध्यान से देखिएगा, जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे ही आपको करना है। यह हमने इंग्लिश में लिखा हुआ है नाम, आप अपनी मातृभाषा में लिख सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको प्लस करके अपना नाम लिखना है। जैसे कि आपका नाम रोहन है तो आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है इस प्रकार से। इस प्रकार जब आप नाम लिख लेंगे, नाम लिखने के बाद आपको प्याज को दो भागों में काट लेना है और प्याज को इस तरह से काटना है कि जिससे कि ये नाम जो इस पे आपने लिखा है ये कहीं से कटे ना जो है। इस प्रकार प्याज को आपको सावधानी पूर्वक दो भागों में काट लेना है इस प्रकार। अब आपको क्या करना है, प्याज को इस प्रकार काटने के बाद दो लौंग लेनी है और एक लौंग को इस प्रकार से प्याज में गाड़ देना है इस प्रकार, और दूसरी प्याज में इस लौंग को इस तरफ से गाड़ देना है इस प्रकार। दोनों प्याज में इस प्रकार से लौंग को गाड़ देना है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर थोड़ा सा लाल कुमकुम या लाल सिंदूर लगा देना है इस प्रकार दोनों पर।
इस प्रकार कुमकुम लगाने के बाद इसको इस प्रकार से बंद कर देना है। अब आपको पीपल का पत्ता लेना है और पत्ते के ऊपर इसको प्याज को रख लेना है और इसको इस प्रकार से मोड़ देना है, इस प्रकार। ये देखिए, अब आपको एक मंत्र हम बता रहे हैं, उस मंत्र का उच्चारण करते हुए मंत्र है ओम सर्वेशाम यक्षिणी देवी मम हृदय वश्यम करु करु। इस प्रकार से आपको 108 बार मंत्र बोलना है और इस प्याज के ऊपर फूंक मार देनी है। 108 बार मंत्र बोलने के बाद आपको एक सुई लेनी है और सुई को इस प्रकार से इसमें गाड़ देना है प्याज के अंदर, सावधानी पूर्वक इसमें इसको गाड़ देना है। अब आपको क्या करना है, इसको किसी बहते हुए जल में या किसी चौराहे पर जाकर के इसको रख आना है। और इतना करने के बाद आप देखेंगे उस स्त्री या पुरुष पर बड़ा ही भयंकर वशीकरण होगा। वह एक पल भी आपके बिना रह नहीं पाएगी, आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी।